आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किस में ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी-फिफ्टी इंडेक्स में 1-1-2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेर प्राइस थी और इंडेक्स था अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए 1- लंबी यूदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए 2- जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 3- जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले च्ञार अमारा Share अपने सेक्टर का Top Share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा Share Nifty से Better है या नहीं जयानि कि पहले तीन पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1-1-2014 को एक लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-1-2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए एक लाग रुपए हो गए मार्च में इस इन्वेस्ट में इन्वेस्ट में इन्वेस्ट किये हुए एक लाग रुपए हो गए मार्च 2020 में इस investment की value हो गई और current Nifty 50 investment की value है share में appreciation ज़्यादा हुआ है इसलिए first point share ने जीत लिया है second point Nifty ने जीता third point share ने जीता overall share जीता एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये share और Nifty का index जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसा ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया ये share ने कितने percentage का return दिया stock market में अगर return ज्यादा है तो risk भी ज्यादा है ये आकड़े देखकर अगर किसी को विचार आए कि मैं bank FD तोड़कर share खरीद लूँ तो उसके लिए ये है अगला chart जो 11.2020 से 31.2020 का है ये comparison है 1st January 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा ये comparison है 1st October 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा ये comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा Thank you